Good morning dear students. NMR spectroscopy BSc third year organic chemistry में आज हम पढ़ने जा रहे हैं लेक्चर टू में। NMR spectroscopy का लेक्चर टू है, इसमें हम पढ़ने जा रहे हैं सबसे पहले NMR spectroscopy की परिभाषा। जब किसी कार्बनिक यौगिक पर रेडियो क्षेत्र की या रेडियो आवृत्ति की तरंगें प्रयुक्त की जाती है तो वो कार्बनिक यौगिक रेडियो तरंगों का अवशोषण करके अंतरक्रिया द्वारा उस यौगिक की संरचना का अध्ययन करने की जो तकनीक होती है उसको कहते हैं नाभिकीय चुंबकीय अनुनाद स्पेक्ट्रोस्कोपी, NMR spectroscopy. इसमें मुख्यतः चुंबकीय क्षेत्र की अन्योन्य क्रियाओं, इन दोनों के चुंबकीय क्षेत्रों की अन्योन्य क्रियाओं द्वारा ये तकनीक अध्ययन के काम आती है। NMR spectroscopy का सिद्धांत, principle of nuclear magnetic resonance. किसी भी कार्बनिक यौगिक में सबसे महत्वपूर्ण उसके नाभिक के चुंबकीय गुणधर्म है। अगर उसका नाभिकीय नाभिक चुंबकीय रूप से एक्टिव है तो NMR spectroscopy में वो एक्टिव होगा और यही NMR spectroscopy का आधार है। जब किसी नाभिक या प्रोटॉन को बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में आ, आरोपित किया जाता है या रखा जाता है तो प्रोटॉन का चुंबकीय आघूर्ण या तो आरोपित बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में होता है या उसके विपरीत दिशा में विन्यासित हो जाता है। इन आधार पर हम पढ़ते हैं उसकी निम्न ऊर्जा की अवस्था और उच्च ऊर्जा की अवस्था। ये जो डायग्राम दिए गए हैं इसमें देखिए, जब प्रोटॉन का चक्रण एंटी क्लॉकवाइज है तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ऊपर की तरफ है। इस स्थिति में आरोपित चुंबकीय क्षेत्र हमने ऊपर की तरफ माना है तो दोनों समान दिशा में विन्यासित है और जब समान दिशा में विन्यासित होते हैं तो ये स्थायी अवस्था कहलाती है। जब क्लॉकवाइज माना है तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा प्रोटॉन का या नाभिक का उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र नीचे की तरफ होगा और आरोपित चुंबकीय क्षेत्र को हमने ऊपर की तरफ एच नोट मान रखा है तो ये दोनों एक दूसरे के विपरीत अवस्था में है। ये कम स्थायी ऊर्जा अवस्था है या उच्च ऊर्जा अवस्था है। इन दोनों विन्यासों में से जिसमें प्रोटॉन या नाभिक का उत्पन्न चुंबकीय आघूर्ण तथा आरोपित बाह्य चुंबकीय क्षेत्र दोनों कैसी दिशा में हो, समान दिशा में, तो ये कम ऊर्जा वाला विन्यास है, ये ज़्यादा स्थायी विन्यास है। जबकि प्रोटॉन का उत्पन्न चुंबकीय आघूर्ण तथा आरोपित बाह्य चुंबकीय क्षेत्र दोनों एक दूसरे की विपरीत दिशा में विन्यासित होते हैं तो ये ज़्यादा ऊर्जा वाला अर्थात कम स्थायी विन्यास कहलाता है।
ऐसी स्थिति में सबसे पहले बात करते हैं वाई एक्सिस पे ऊर्जा ली जाती है और इधर हम नाभिक या उसका एक्स ले रहे हैं। जब नाभिक या प्रोटॉन बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में होंगे तो वो कोई फ्लिपिंग नहीं करते, चक्रण नहीं, फ्लिपिंग नहीं दर्शाते हैं। जब बाह्य चुंबकीय क्षेत्र आरोपित किया जाता है प्रोटॉन या नाभिक पर, तो प्रोटॉन और बाह्य चुंबकीय क्षेत्र दोनों के जो चुंबकीय क्षेत्र हैं उनकी दिशा अगर समान है तो कम ऊर्जा वाली ये अवस्था है, ये ज़्यादा स्थायी है, इसको लोअर energy state कहते हैं कि नीचे बना दी हमने। जब प्रोटॉन का उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र एच डैश और आरोपित बाह्य चुंबकीय क्षेत्र एच नोट दोनों एक दूसरे के विपरीत है, एक ऊपर एक नीचे, तो ये उच्च ऊर्जा वाली अवस्था या कम स्थायी अवस्था हायर energy state कहते हैं। इन दोनों energy state में प्रोटॉन क्या करता है, घूमता है और इनका ऊर्जा अंतराल ये क्या कहलाता है, डेल्टा ई। जब प्रोटॉन लोअर energy state कम ऊर्जा वाली अवस्था से उच्च ऊर्जा वाली अवस्था हायर energy state में जाता है, इस तरह से घूमता है, तो इसको कहते हैं प्रोटॉन की फ्लिपिंग। इसको क्या कहते हैं, प्रोटॉन की फ्लिपिंग। तो फ्लिपिंग की परिभाषा भी हमको ध्यान रखनी है। इन दोनों विन्यासों के बीच निम्न ऊर्जा अवस्था और उच्च ऊर्जा अवस्था के बीच का ऊर्जा अंतराल डेल्टा ई कहलाता है, जो कि बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के अनुसार परिवर्तित होता है। अगर बाह्य चुंबकीय क्षेत्र का मान ज़्यादा है तो डेल्टा ई ज़्यादा होगा, कम है तो डेल्टा ई कम होगा। यह ऊर्जा अंतराल कम हो, निम्न हो, अल्प हो और रेडियो आवृत्ति की तरंगों के समतुल्य हो, तो इस समय जो प्रोटॉन या नाभिक है वो रेडियो तरंगों का अवशोषण करके प्रोटॉन या नाभिक कम ऊर्जा वाली अवस्था से उच्च ऊर्जा वाली अवस्था में चला जाता है। इस क्रिया को हम क्या कहते हैं, फ्लिपिंग कहते हैं। क्या कहते हैं, फ्लिपिंग। तो फ्लिपिंग किसे कहते हैं, ये एक इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है। प्रोटॉन और प्रोटॉन के निम्न और उच्च ऊर्जा अवस्थाओं के मध्य ऊर्जा अंतराल डेल्टा ई कहलाता है और रेडियो तरंग की आवृत्ति बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के मध्य जो संबंध दिए जाते हैं वो निम्न प्रकार से हम पढ़ेंगे। सबसे पहले पढ़ते हैं कि जो ये ऊर्जा अवस्थाओं का अंतराल है डेल्टा ई और रेडियो तरंगों की ऊर्जा या आवृत्ति है उनके मध्य जब अनुनाद की स्थिति हो तब क्या कहेंगे। सीधा सा मूल मतलब है दोनों का मान समतुल्य हो, डेल्टा ई दोनों की ऊर्जा अवस्थाओं का अंतराल है, एच न्यू, न्यू क्या है, रेडियो तरंगों की आवृत्ति है, ये दोनों का मान बराबर है, तो एच न्यू बराबर दूसरा एक व्यंजक होता है, एक्सप्रेशन होता है, जिसको कहते हैं gamma dot H dot H naught upon two pi. इसको समीकरण दो हमने बोला है। इसमें आप तुलना कीजिए तो h से स्मॉल h से स्मॉल h cut जाएगा तो न्यू बराबर gamma H naught upon two pi आपके पास बच जाएगा। जहाँ न्यू आवृत्ति, रेडियो तरंगों की आवृत्ति न्यू बराबर gamma H naught upon two pi है। इस व्यंजक में, एक्सप्रेशन में आपको समझ में आ रहा है गामा नाभिकीय नियतांक है, कांस्टेंट है, एच प्लांक कांस्टेंट था, तो न्यू और एच नोट बचा है, ये दोनों समानुपाती हो गए, अर्थात ये रेडियो तरंगों की आवृत्ति बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के अनुसार भी हम इनको परिवर्तित कर सकते हैं। समीकरण तीन इसको कहते हैं और समीकरण तीन से हमें समझ में आ रहा है कि आरोपित चुंबकीय क्षेत्र का मान उच्च होने पर रेडियो तरंगों की आवृत्ति भी अधिक होगी, जो प्रोटॉन को निम्न ऊर्जा अवस्था से उच्च ऊर्जा अवस्था में ले जाएगी, अर्थात फ्लिपिंग के लिए जिम्मेदार होगी। कार्बनिक रसायन में नाभिक की तरह ही प्रोटॉन को एक महत्वपूर्ण माना जाता है और प्रोटॉन या हाइड्रोजन लगभग प्रत्येक यौगिक में पाया जाता है, इसलिए NMR spectroscopy की वह शाखा जिसमें प्रोटॉन को नाभिक की तरह मानकर अध्ययन किया जाता है, proton magnetic resonance PMR technique तकनीक कहलाती है। पीएमआर सिग्नल या एनएमआर सिग्नल। ऐसे नाभिक जिनमें हाइड्रोजन होते हैं, कार्बनिक यौगिक के ऐसे नाभिक जिनमें हाइड्रोजन होते हैं, वो नियत या कांस्टेंट बाह्य चुंबकीय क्षेत्र पर रेडियो तरंगीय आवृत्ति की परिवर्तित आवृत्ति के साथ जब आपतित होती है तो अनुनाद की स्थिति उत्पन्न हो जाती है और प्रोटॉन की फ्लिपिंग होती है और हमें एक प्रोटॉन मैग्नेटिक रेजोनेंस या एनएमआर सिग्नल प्राप्त होता है, जिसमें वाई एक्सिस पे, वाई एक्स पे हम एब्जॉर्प्शन ऑफ रेडियो वेव लेते हैं और एक्स एक्सिस पे क्या लेते हैं, मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ लेते हैं और ये सिग्नल इस तरह से आपको प्राप्त होता है, इस तरह से बनाना है। अब बात करते हैं होम असाइनमेंट की। NMR home assignment zero one question है, NMR spectroscopy में किन विद्युत चुम्बकीय तरंगों का अवशोषण होता है? शॉर्ट क्वेश्चन है, आपको आंसर देना है और नेक्स्ट वीडियो में आपको इनके आंसर दिए जाएंगे, तब आप सेल्फ एवेल्युएट कर सकते हो, स्वमूल्यांकन कर सकते हो। निम्न में से एनएमआर एक्टिव न्यूक्लियाई कौन से हैं, इसका आंसर देना है, छांटना है कौन-कौन एक्टिव न्यूक्लियाई है एनएमआर स्पेक्ट्रा दर्शाते हैं। प्रोटॉन फ्लिपिंग किसे कहते हैं, इसका आंसर भी लिखना है। ऐसे नाभिक जिनमें चक्रण युग्मित होते हैं उनको पहचानिए, इसको आपको पहचानना है। Home assignment NMR zero one को आपको क्या करना है, क्वेश्चन उतारने हैं, उनके आंसर कॉपी में लिखने हैं और कहीं भी नहीं भेज रहे हैं। जब हम नेक्स्ट वीडियो डालेंगे उस समय आपको सबसे पहले इनके आंसर दिए जाएंगे, उससे आप अपना इवेल्युएशन करेंगे, उसके बाद हम नेक्स्ट स्टडी करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।